नमस्कार दोस्तों आज हम बात करेंगे ऐलसोन हदी करीम की दवारीव में आपका स्वागत है आज देखेंगे ऐलसोन हदी क्रीम की कम्पोजिशन क्या है यूज़ेश प्रियोग की विधि साइड एफेक्ट और यह मार्केट में किस मूल ले पर उपलब्ध है किस कंपनी वीडियो को अन तक देखिए क्योंकि अगर आपने इस क्रीम का सही से प्रियोग नहीं किया तो इसके साइड इफेक्ट बहुत ज्यादा है जिससे आपकी स्किन बहुत खराब हो सकती है और चहरे को नुपसान हो सकता है अगर आप इस क्रीम को यूज कर रहे हैं और सही तरह स क्रीम से प्रियोग ना करने की वज़े से फेस खराब हो गया है तो इसको ठीक करने का तरीका भी हम इस वीडियो में बताएंगे तो प्रियोग का सही तरीका जानने के लिए पूरा वीडियो देखना आवश्यक है वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर कीजिए और आज की दवा आज की दवा ऐलसोन स्ट क्रीम का कमपोजिशन है हाइडर क्योंन ओमेंटासोन फूरेट एंड टेरी टानिन यह लीफोड कंपनी द्वारा बनाई जाती है और मार्केट में 15 ग्राम और 25 ग्राम में अवलेबल है 15 ग्राम का मूल्य 115 रुपए है और 25 ग्राम का इस दवा का प्रियोग चैरे पर डार्क स्पोर्ट्स जाईयां पिम्पल के निशान को खर्ण करने के लिए किया जाता है इसका प्रियोग हम स्किन लाइटनिंग गोरे होने के लिए भी कर सकते हैं इसमें हाइडरो क्योन है जो स्किन लाइटनिंग एजेंट है इट डिक्र यह चहरे पर नई तुचा की प्रत लाता है जिससे चहरे पर हलकी लाली आ जाती है टेरेटोनिन विटामिन ए का एक रूप है यह नई तुचा की पोसंड के लिए शायक होता है इस क्रीम को केवल रात में ही प्रियोग करें प्रियोक की विधी गुन गुने पाने से चेहरे को अच्छी तरह दो लें और साफ कपड़े से चेहरे को सुखा लें उसके बाद चेहरे पर हलके हाथ से क्रीम लगाएं क्रीम की मालिस या मसाज ना करें रात भर कोई दूसरी क्रीम या कोई अन्य चीज ना लगाएं और सुबह उठते ही सबसे पहले चेहरे को पानी से साफ करें उसके बाद अलेविरा जेल फेस वास से मुझ को धो लें और किसी अच्छी कंपनी का अलोविरा चेहरे पर लगाएं इसका प्रियोग आप तीन से चार हफ़ते तक कर सकते हैं उसके बाद इसको एक दिन छोड़ कर प्रियोग करें लेकिन प्रियोग की विदी वही रखें जो उपर बताई गई है अन्य कॉस्मेटिक क्रीम इसके साथ में एलर्जी कर सकती हैं तो इसके साथ में किसी भी अन्य क्रीम, कॉस्मेटिक क्रीम, मॉस्चराइजर का प्रियोग ना करें दा जर्नल साइड एफेक्ट जो मॉमेंटसों के साथ पाए गए हैं वो हैं गर्वती महिलाओं के लिए यह की क्रीम सुरक्षित नहीं है अगर दवा लगाने से अलर्जी होती है तो तुरंद बंद कर दें और डॉक्टर की सला लें दोस्तों यह वीडियो दवा की जानकारी के लिए है प्रियोग से पहले गरपड़ डॉक्टर की सला लें वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर कीजिए जिससे ज्यादर से ज्यादर लोगों तो जानकारी पहुंच सके और चैनल को सबस्क्राइब कीजिए जिससे नए वीडियो की जानकारी आपको तुरंद मिल सके थैंक्स फॉर वाचिंग